हेलो गाइज, मैं विकास आपका दोस्त स्वागत करता हूं अपने YouTube channel indiancryptoic में। गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Floki Inu, पेपे कॉइन और Shiba Inu के बारे में कि इन तीनों कॉइनों में फ़िलहाल जो है किस कॉइन को होल्ड करने में ज़्यादा प्रॉफिट दिख रही है और लॉन्ग टर्म के सिनेरियो से अगर जो रुके हैं तो कौन से कॉइन में हमें रुकना चाहिए, आज की इस वीडियो में हम आपको क्लियर करने वाले हैं। साथ ही हम Floki Inu को जो वीकली रिपोर्ट है उसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं और साथ ही binance जो इंडिया के यूजर हैं उनके लिए खुशखबरी है, जो बहुत दिनों से सोच रहे थे कि FIU के अंतर्गत binance जो है कब यहाँ पे Register करेगी, तो फाइनली यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो पॉसिबल हो गई है। और बहुत सारे यूजर जो है बहुत थिंकिंग में है, गहरे सोच में है कि यहाँ पे FIU के तहत रजिस्ट्रेशन करके और यहाँ पे यूजर को फंसा सकता है। तो क्या है माजरा, आज की इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पे पहली बार होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ क्रिप्टो के रिगार्डिंग छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी अपडेट्स देता रहता हूँ। गाइस सबसे पहले अगर ये यहाँ पे हम मार्केट को लेकर बात करें तो मार्केट आप देख सकते हैं कि 2.25 ट्रिलियन डॉलर पे जो है अभी ट्रेड हो रहा है और आज के डेट में ये लगभग 3 पॉइंट समथिंग कुछ परसेंट जो है वो गिर भी गया है। Bitcoin की अगर ये बात कर ली जाए तो Bitcoin साठ हज़ार सात सौ बहत्तर डॉलर पे ट्रेड हो रहा है जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। अपलोडिंग के समय ये प्राइस में थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन आ सकती है। इथेरियम को लेकर बात कर ली जाए तो उनतीस सौ पंद्रह डॉलर पर ट्रेड हो रहा है, यानी कि Bitcoin और इथेरियम में भी लगभग तीन से साढ़े तीन परसेंट की गिरावट दर्ज हुई है आज के डेट में। फाइनली ऐसा तब हुआ गया जब कल के डेट में binance को लेकर न्यूज आया कि FIU के अंतर्गत जो है ये रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, Register हो चुके हैं। वहाँ से बहुत सारे लोग जो हैं वो Bitcoin को, क्रिप्टो को बेचने लगे और एकाएक जो है मार्केट में थोड़ी सी डंपिंग की सिचुएशन पैदा हो गई। लेकिन फ़िलहाल जो है साठ हज़ार सात सौ बहत्तर डॉलर पर Bitcoin ट्रेड हो रहा है। यहाँ पे अगर जो हम binance को लेकर बात करें कि FIU के तहत अंतर्गत यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके अच्छा किया कि नहीं किया, तो बहुत सारे यूजर जो हैं वो सोच रहे हैं कि फिर डिसेंट्रलाइज का क्या माजरा रह जाएगा। ये सरकार चाहती है कि क्रिप्टो को पूरी तरीक़ा से सेंट्रलाइज किया जाए, एक्सचेंज को पूरी तरीक़ा से सेंट्रलाइज किया जाए। तो binance को लेकर अगर ये बात कर ली जाए तो binance तो पहले भी यहाँ पे KYC कराता था, आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड, जो भी आपका फ़ोटो वगैरह हो सब चीज़ लेता था यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करके FIU के अंतर्गत ये डिसेंट्रलाइज का जो माजरा है वो पूरी तरीक़ा से ख़त्म कर दिया है। अब बहुत सारे यूजर का कमेंट्स आ रहा था कि अब तो हमको टैक्स देना पड़ेगा। गाइज टैक्स के रिगार्डिंग FIU यहाँ पे ये प्रोवाइड नहीं कराता है। हाँ, ये टैक्स डिपार्टमेंट का है कि अगर जे ये वहाँ पे बोल सकता है कि मैं इसके अंतर्गत binance को जो है लिस्ट कर दिया हूँ, रजिस्ट्रेशन कर दिया हूँ FIU के अंतर्गत, अब यदि आप यहाँ पे टैक्स टीडीएस लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल अभी तुरंत से जो है आपका टीडीएस और टैक्स बिल्कुल नहीं कटने वाला है। ये चीज़ें सिर्फ और सिर्फ न्यूज आई हुई है और बहुत जल्द आपको हो सकता है कि कर डिपार्टमेंट से, टैक्स डिपार्टमेंट से यहाँ पे टैक्स का भी स्लैब हो जाए। और जिस तरीक़ा से कुकॉइन के ऊपर 40-50 लाख का पेनाल्टी लगा था, हो सकता है कि binance के ऊपर भी एक मोटी रकम की पेनाल्टी लग सकती है। तो यहाँ पे अभी जो है binance ने FIU के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन कर दिया है। आप यहाँ पे थोड़ा सा पॉजिटिविटी दिखाइए, आने वाले समय में बिल्कुल अच्छा रहेगा। और यकीनन बुल रन से पहले मार्केट में बहुत तरीका का न्यूज़ जो है मार्केट में आता रहता है और इससे जो है जो लोग इलीगल तरीका से काम करेंगे उनको डरने की बात है, जो लीगल तरीका से काम करेंगे, जो अपना टैक्स भरेंगे, उनके लिए कोई किसी प्रकार का यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो फिलहाल जो है यही जानकारी थी binance FIU के तहत जो रजिस्ट्रेशन किया है। अब हम बात करेंगे Floki के बारे में। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि आज तीन टोकन मैंने लिया है, वो भी मीम टोकन, जो कि कॉइन मार्केट कैप, कॉइन गिको पे आप देखिएगा तो इनका वर्चस्व, इनका मार्केट कैप जो है बहुत तेज़ी तरीका से डेवलप कर रहा है। तो क्या 2025 की बुल रन में जो है इनका परचम लहराने वाला है कि नहीं, चलिए हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले हम Floki के बारे में बात करेंगे। Floki Inu के बारे में बात कर ली जाए तो इसकी वीकली रिपोर्ट क्या कहती है देखिए। Floki adoption in Asia, Asia में ये एडॉप्शन कर चुका है Floki, और न्यू Floki फाई लॉक इसका भी अवेलेबल हो चुका है। और Floki ad on Turkish TV, Turkish TV पे Floki का ऐड भी चलाया जा रहा है। ऐड बहुत कुछ बता देता है, ऐड बहुत कुछ कर देता है कॉइन की प्राइस में। तो यहाँ पे आप Floki पे बिल्कुल नज़र जमा के रखिए। जो लोग यहाँ पे शॉर्ट टर्म में भी प्रॉफिट बनाना चाहते हैं, Floki ने बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट बना करके दिया है। Floki के बारे में अगर जी अगले अपडेट के बारे में बात कर ली जाए तो Floki आयरलैंड वर्सेस पाकिस्तान की जो टी ट्वेंटी सीरीज हो रही है उसमें आयरलैंड जीत दर्ज की है पहले टी ट्वेंटी में। वहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका लोगो जो है लगा हुआ है, तो आप जान सकते हैं कि Floki के लिए ये बहुत बड़ी बात है। Market vector meme coin index और मीम कॉइन का इंडेक्स भी जो कहीं ना कहीं है इसका लाइव हो चुका है। तो ये थी कुछ Floki की वीकली रिपोर्ट। अब हम Floki के बारे में बात करें कि Floki को 2025 तक होल्ड करना क्या मुनाफा दे सकता है, तो गाइज बिल्कुल दे सकता है। Floki Inu जो है एक बहुत ही तगड़ा मीम कॉइन बन चुका है और इसकी अगर जो करंट प्राइस की बात कर ली जाए तो पॉइंट के बाद थ्री टाइम जीरो वन सेवन की प्राइस चल रही है। जब इसकी प्राइस एक पैसे से बेहद कम थी तो वहाँ पे मैंने आपको एक प्राइस प्रिडिक्शन करके दिया था कि ये एक पैसे को बहुत जल्द जाने वाला है और मात्र तीन से चार दिन के अंतराल में गाइज एक पैसे का लेवल, दो पैसे का लेवल जो है यहाँ पे Floki Inu ने आपको टच करके दिखाया था। यहाँ पे अगर जब हम इसकी मार्केट कैप को लेकर बात करें तो 1.64 बिलियन डॉलर का इसका मार्केट कैप हो चुका है और कॉइन मार्केट कैप के अनुसार ये 55 रैंक पे ट्रेड हो रहा है, यानी कि इन हंड्रेड जो है ये टोकन आ चुका है और यहाँ पे बहुत बड़े-बड़े लोगों का सपोर्ट भी मिल रहा है। तो Floki Inu 2025 की बुल रन में आपको एक बेहद बड़ी प्राइस दिखाने वाली है, इसका आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। लेकिन किसी भी क्रिप्टो में निवेश करने से पहले एक बार खुद की रिसर्च ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। आगे हम बात करें पेपे को लेकर, पेपे की अगर जब बात कर ली जाए तो पेपे आज जो है Bitcoin हो गया, इथेरियम होगा, सारे जो है सुबह में दो से तीन परसेंट लॉस में चल रहे थे, लेकिन पेपे जो है यहाँ पे लगभग लगभग दो से तीन परसेंट प्रॉफिट दिखा रहा था। और अभी हम अगर जब बात करें इसकी प्राइस को लेकर तो पॉइंट के बाद फाइव टाइम जीरो एट सेवन की प्राइस में ये मिल रहा है। मार्केट कैप को लेकर बात करें तो थ्री पॉइंट सिक्स बिलियन डॉलर का इसका मार्केट कैप है और रैंक देखी जाए तो अट्ठाईस नंबर पे ट्रेड हो रहा है, यानी कि इन फिफ्टी के अंतर्गत ये टोकन आ चुका है। तो पेपे कॉइन में भी निवेश जो लोग पहले किए हैं, मैंने पेपे के रिगार्डिंग बहुत वीडियो दी है, मैंने Floki के रिगार्डिंग बहुत वीडियो दी है, दो हज़ार बाईस से लगातार वीडियो देता आ रहा हूं। तो यहाँ पे यदि आप पहले से बाई करके रखे हैं और कुछ मुनाफा आप बना करके सेल भी कर दिए हैं तो कोई बात नहीं, आप इसको लॉन्ग टर्म के सिनेरियो से यानी, यानी कि कम से कम दो हज़ार पच्चीस की बुल रन तक रखिए, आपको पेपे कॉइन भी प्रॉफिट देकर जा सकती है। अगले टोकन के बारे में बात करें तो वो है Shiba Inu. Shiba Inu के बारे में बात करें तो Shiba Inu आज के हर एक यूजर के पोर्टफोलियो में आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन इसकी प्राइस में उस तरीका का ग्रोथ देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पे बर्निंग मैकेनिज्म इसका काम नहीं कर रहा है। सबसे पहले इसको बर्निंग पे ध्यान देना चाहिए। जिस तरीका से Shiba पॉपुलरिटी बटोर रही है मार्केट में, शिबेरियम टू के तहत बोन और इसका बहुत सारा चीज़ जो है गेम वगैरह भी है, सब चीज़ मार्केट में आ चुका है, लेकिन प्राइस पे इसका किसी प्रकार का कोई असर नहीं दिख रहा है। तो फिलहाल अगर जो लोग यहाँ पे शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट बनाना चाहते हैं Shiba में तो ये अभी बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, लेकिन जो लॉन्ग टर्म के सिनेरियो से रुके हैं Shiba में उनको यहाँ पे अभी होल्ड करना चाहिए Shiba को। अभी हम इसकी करंट प्राइस के बारे में बता दें आपको तो पॉइंट के बाद फोर टाइम जीरो टू टू की सीरीज में जो है ट्रेड हो रहा है डॉलर की प्राइस में। मार्केट कैप को लेकर बात कर ली जाए तो तेरह पॉइंट थ्री बिलियन डॉलर का मार्केट कैप है और रैंक देखी जाए तो ग्यारह नंबर पे ट्रेड हो रहा है। और ये बहुत जल्द जिस तरीका से मार्केट कैप इसका ग्रो हो रहा है ये बहुत जल्द आपको अंडर टेन भी देखने को मिल सकता है। ऑलरेडी एक मीम कॉइन यानी कि डॉज कॉइन जो है वो दस टॉप टेन के अंतर्गत अपना नाम दर्ज करा लिया है, तो आपको Shiba Inu भी बहुत जल्द टॉप टेन के अंतर्गत में देखने को मिलेगा। और Shiba Inu फाइनली अब मीम कॉइन नहीं रहा। जो लोग बोलते हैं कि Shiba अब जीरो हो जाएगा, गाइज यहाँ पे इसका यूज केस वगैरह सब चीज़ आ चुका है, इसका खुद का ब्लॉकचेन आ चुका है। तो यहाँ पे हम धीरे धीरे ही सही, एकाएक मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप जो है यहाँ पे एक डॉलर, दो डॉलर, दस रुपया, पचास रुपया का प्राइस देख सकते हैं, लेकिन धीरे धीरे यदि आप पेशेंस बनाकर यहाँ रुकते हैं तो आपको यकीनन Shiba Inu एक बहुत बड़ा प्रॉफिट देकर जा सकती है और बहुत पहले भी ये काम कर चुकी है दो हज़ार इक्कीस की बुल रन में। तो यहाँ पे आपको जो है स्टेबल रहना है क्रिप्टो में, यदि आप क्रिप्टो से अच्छा खासा मुनाफा बनाना चाहते हैं तो। तो गाइज़ ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Teligram और Twitter दोनों का लिंक दिया हुआ है, उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने दोस्त विकास को इजाज़त दीजिए। नमस्कार, थैंक यू.